तो आज के वीडियो का टॉपिक है casing capping house wiring का कोटेशन किस तरह से बनाते हैं, इसके बारे में यह वीडियो है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना। तो इसके बाद यहाँ पे हमें कोटेशन हमारे नाम से देना रहेगा, तो अपने नाम से भी दे सकते हो या अपनी कंपनी के नाम से भी दे सकते हो। तो यहाँ पे मैं मेरा नाम लिख देता हूँ। उसके बाद इसके नीचे यहाँ पे हम लिखेंगे एड्रेस, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पुणे। उसके बाद जो हमारा मोबाइल नंबर है तो यहाँ पे हमें डाल देना है। आपको जो भी मोबाइल नंबर रहेगा तो यहाँ पे आप डाल दो। उसके बाद आपकी कंपनी रहेगी तो आप यहाँ पे जीएसटी नंबर आपका रहेगा तो आप डाल दो यहाँ पे। तो इसके बाद यहाँ पे नाम और उसके बाद जो भी रहेगा आगे का, तो यहाँ पे जिसको कोटेशन भेजना है तो उसका नाम यहाँ पे लिख देना है। तो यहाँ पे लिख देता हूँ मिस्टर जो भी रहेगा। उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे डेट, जो भी डेट रहेगा कोटेशन का तो यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे लिखते हैं कोटेशन। तो इसके बाद हमें यहाँ पे लिखना है quotation for electrical casing capping rate, तो हमें यहाँ पे इस तरह से लिख देना है। तो इतना लिख के होने के बाद यहाँ पे लिखेंगे सीरियल नंबर और यहाँ पे लिखेंगे स्कोप ऑफ वर्क, जो हम काम करने वाले हैं उसके बारे में, इसका मतलब। उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे casing capping labour rate लिखेंगे यहाँ पे, casing and capping labour rate. उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे casing and capping with material, with material यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे लिखते हैं एक नंबर पे लाइट पॉइंट, तो पट्टी फिटिंग का काम है तो यहाँ पे हम लिखेंगे सौ रुपये। आपने यहाँ पे सौ रुपये लिख दिया तो आपको सौ रुपये नहीं मिलेगा, तो थोड़ा कम करवाते हो तो वो नब्बे रुपये आ जाएगा। और यहाँ पे लिखा है साढ़े चार सौ, तो इसमें भी थोड़ा कम हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे लिखते हैं फैन पॉइंट, ये भी हमें यहाँ पे सौ रुपये लिखना है और ये हमारा आ जाएगा साढ़े चार सौ। जो हमारा तीसरा पॉइंट है बेल पॉइंट, इसका भी यहाँ पे सौ रुपये लिखना है। तो आप कस्टमर आपका ये इसमें कम करवा देता है, नब्बे रुपये तक आपको लेके आएगा और इसमें आपको चार सौ रुपये तक लेके आएगा वो। तो इस तरह से वो कोटेशन कम करवाते हैं, तो आपको इतना देना है, तो आपको इसमें तो आपको इसमें परवट जाएगा। उसके बाद यहाँ पे लिखते हैं टू ए पॉइंट, तो आपको यहाँ पे टू ए पॉइंट लिखना है एक सौ अस्सी, क्योंकि इसके लिए डबल वायर लगता है, वायर ज़्यादा लगता है और उसके बाद दो स्विच भी इसमें ऐड होते हैं, इसलिए ये ज़्यादा है। और विथ मटेरियल आपको यहाँ पे साढ़े छः सौ रुपये देना है, क्योंकि टू ए के लिए वायर ज़्यादा लगता है, इसलिए मैंने यहाँ पे साढ़े छः सौ दिया है। अपने हिसाब से अपने एरिया का जिस तरह से रहेगा उस तरह से आप यहाँ पे दे दो। उसके बाद यहाँ पे लिखते हैं प्लग पॉइंट, आप इसको सॉकेट पॉइंट भी बोल सकते हो।
तो यहाँ पे हम इसका देंगे लेबर, इसका जो रेट रहेगा ये कम रहता है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सत्तर रुपये। और यहाँ पे हम लिखेंगे विथ मटेरियल, उसका आ जाएगा हमारे यहाँ पे तीन सौ रुपये, इसमें भी कम हो जाएगा क्योंकि कस्टमर कम करवाता है। तो यहाँ पे छठा पॉइंट आ जाएगा हमारा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे पावर पॉइंट। तो पावर पॉइंट में हमारा एसी का पॉइंट भी आता है, गीज़र का भी आता है, फ्रिज का भी आता है। तो यहाँ पे हमने एक सौ अस्सी दिया है लेबर और इसका विथ मटेरियल देंगे नौ सौ रुपये, क्योंकि पावर पॉइंट के लिए अच्छा क्वालिटी का वायर यूज़ करना पड़ता है, टू पॉइंट फाइव का या उससे ऊपर का भी करना पड़ता है, तो इसलिए मैंने वहाँ पे नौ सौ दिया है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एसी पॉइंट, इसको भी हम लेबर करेंगे एक सौ अस्सी और विथ मटेरियल नौ सौ रुपये। तो इस तरह से आपको कोटेशन देना है इसका। उसके बाद हमारा आठवां पॉइंट है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे अर्थिंग। तो अर्थिंग का यहाँ पे आपको साढ़े तीन सौ रुपये लेना है, उसमें भी कम हो जाएगा, कस्टमर कम करवाता है। विथ मटेरियल आपको यहाँ पे दो हज़ार रुपये लेना है, क्योंकि उसके लिए नमक, कोल, कोयला, उसके बाद अर्थिंग प्लेट कॉपर का, तो इसके लिए यहाँ पे दो हज़ार में आपको परवड़ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नौवां पॉइंट आते हैं। उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे M C B fitting charges. तो आपको पर एम सी बी यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये लेना है। आपने यहाँ पे डेढ़ सौ लिख दिया तो आपको उतना भी नहीं मिलेगा, उसमें कम करवा दिया जाएगा। तो यहाँ पे विथ मटेरियल आपको ढाई सौ रुपये लेना है, सौ रुपये में एम सी बी आता है। उसके बाद ऊपर का आप लगाने का चार्जेस लगा सकते हो। उसके बाद यहाँ पे टू पॉइंट फाइव का मेन सर्किट जो हम खींचेंगे मीटर से एम सी बॉक्स तक, तो यहाँ पे मैं आगे लिख देता हूँ मीटर टू एम सी बॉक्स। तो यहाँ पे आपको लेबर लेना है ट्वेंटी रुपये पर मीटर। तो आप जितना भी वायर खींचोगे आप उसको ट्वेंटी रुपये से मल्टीप्लाई कर दीजिए और इसको हम यहाँ पे लिखेंगे विथ मटेरियल फोर्टी रुपीज़ से हमने यहाँ पे ले लेंगे उनसे। उसके बाद फोर स्क्वायर एम एम का मेन वायर, वो भी हमारा मीटर से एम सी बॉक्स तक, तो ऊपर लिख दिया तो यहाँ से इस तरह से कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे तीस रुपये लेबर के लिए हम तीस रुपये पर मीटर लेंगे और उसके बाद विथ मटेरियल हम लेंगे पचास रुपये। तो इस तरह से आपको देने का है। उसके बाद यहाँ पे देंगे बारह पॉइंट, तो यहाँ पे लिखेंगे सब मेन। सब मेन का मतलब एम सी बी बॉक्स से हमारा जो बोर्ड रहेगा उसके लिए हम जो भी सर्किट खींचेंगे वन पॉइंट फाइव का रहेगा, टू पॉइंट फाइव का रहेगा, जो भी सर्किट रहेगा उसका हमें यहाँ पे सब मेन का भी यहाँ पे कैलकुलेशन करना है। तो यहाँ पे वन पॉइंट फाइव का जो हमारा सब मेन है तो यहाँ पे हम लिखेंगे पंद्रह रुपये मीटर, जितना भी रहेगा आप उसको कैलकुलेट कर लो और उसका विथ मटेरियल हम लिखेंगे थर्टी रुपीज़ पर मीटर। उसके बाद यहाँ पे सब मेन लिखते हैं टू पॉइंट फाइव का, तो आपको यहाँ पे सब मेन भी यहाँ पे लिख देना है ट्वेंटी रुपीज़ पर मीटर। और उसके बाद विद मटेरियल लोगे तो फोर्टी रुपीज़ आपको यहाँ पे लेना है। उसके बाद जो हमारा चौदह पॉइंट है तो यहाँ पे लिख देते, तो यहाँ पे लिख देते इन्वर्टर पॉइंट, उसका भी आपको यहाँ पे सौ रुपये लेना है। और उसके बाद यहाँ पे साढ़े चार सौ विथ मटेरियल हो गया, ये तो सेम ही रहेगा, लेकिन इन्वर्टर का वायरिंग करेगा तो आप उसका अलग भी पैसा ले सकते हो। तो यहाँ पे लिखते हैं सब मीटर फिटिंग, तो आपको एक मीटर का यहाँ पे लेना है दो सौ रुपये। मटेरियल रहेगा तो यहाँ पे आपको देना है साढ़े पाँच सौ, क्योंकि मीटर की प्राइस भी थोड़ी ज़्यादा होती है। उसके बाद यहाँ पे सोलह पॉइंट ट्यूबलाइट फिटिंग, तो आपको एक ट्यूबलाइट फिटिंग करने का कम से कम आपको यहाँ पे अस्सी रुपये लेना है। और यहाँ पे विथ मटेरियल हम यहाँ पे लेंगे कम से कम आपको यहाँ पे तीन सौ चालीस रुपये के आसपास आपको लेना चाहिए, उसके में भी थोड़ा कम हो जाता है। तो इसके बाद जो सत्रहवां पॉइंट है यहाँ पे फ़ैन फिटिंग, तो इसका आपको कम से कम सौ रुपये लेना चाहिए, कुछ लोग डेढ़ सौ रुपये भी लेते हैं। तो यहाँ पे आपको फ़ैन का विथ मटेरियल कोटेशन आपको यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये देना है। साढ़े बारह सौ तेरह सौ रुपये तक अच्छा क्वालिटी का फ़ैन आ जाता है और ऊपर का पैसा आपको लगाने का हो जाएगा। इस तरह से आपको पंद्रह सौ रुपये देना है। उसके बाद यहाँ पे आते हैं अठारह पॉइंट पे फॉल सीलिंग पीओपी का वायरिंग या लाइटिंग को, तो आपको लेबर यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये लेना है। उसके बाद विथ मटेरियल आपको यहाँ पे साढ़े चार सौ रुपये लेना है। उसके बाद उन्नीसवां पॉइंट आते हैं, तो यहाँ पे हम लिखेंगे फास्टनर फिटिंग फ़ैन के लिए, तो आपको कम से कम इसका डेढ़ सौ रुपये लेना चाहिए और विथ मटेरियल लोगे तो आपको यहाँ पे ढाई सौ रुपये करना चाहिए। और उसके बाद एक पॉइंट यहाँ पे बढ़ा देते हैं स्पीकर वायरिंग, जो हम स्पीकर के लिए वायरिंग डालते हैं, तो यहाँ पे आपको पंद्रह रुपये लेबर लेना है और विथ मटेरियल आपको यहाँ पे लेना है तीस रुपये पर मीटर। तो इस तरह से आप इसमें पॉइंट भी बढ़ा सकते हो और आपने एरिया का देख के आप कोटेशन दो, हमारे इधर अलग है आपके इधर अलग रहेगा, तो यहाँ पे आप थैंकिंग यू लिख दो। उसके बाद यहाँ पे अपना नाम लिख दो। तो इस तरह से कोटेशन बनता है, बहुत ही आसान है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो इस तरह से आप इतना पूरा का पूरा पॉइंट इसमें लिख के आप कोटेशन दे दो तो आपका इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।